क्या आपको पता है कि UPS क्या है, क्यों इसका इस्तेमाल किया जाता है और ये कितने प्रकार के होते हैं? यदि आप एक कंप्यूटर यूजर हो तो UPS के विषय में शायद पहले से आपको पता हो, क्योंकि इसका इस्तेमाल ज़्यादा कंप्यूटर में ही किया जाता है। लेकिन यदि पूरी जानकारी नहीं भी हो तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम UPS क्या है के संदर्भ में जानकारी प्रदान करने की कोशिश करेंगे। हमारे दैनिक काम के दौरान हम बहुत से समय में पावर कट की स्थिति से गुजरते हैं। वैसे घर के दूसरे ELECTRICAL अप्लायंसेस जैसे कि फैन, लाइट, टीवी तो इससे ज़्यादा प्रभावित नहीं होते हैं, क्योंकि इन्हें कंटिन्यूअस पावर सप्लाई की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन अगर आपके पास कंप्यूटर सिस्टम मौजूद है तब तो उसे ठीक तरह से इस्तेमाल करने के लिए हमेशा निरंतर पावर की ज़रूरत होती है। ऐसे में अगर पावर कट हो जाए तब हमारे डाटा लॉस होने का खतरा भी होता है। बस इसी समस्या को दूर करने के लिए हमें एक ऐसी डिवाइस चाहिए जो कि हमें इंटरप्शन फ्री पावर सप्लाई प्रदान कर सके। इसी प्रकार के डिवाइस को UPS कहा जाता है। यह UPS या uninterruptible power supply एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि इसके साथ कनेक्टेड डिवाइसेस को निरंतर पावर सप्लाई करता रहता है। अगर आसान भाषा में कहूँ तब यह एक सर्ज बार जिसके साथ एक बैटरी अटैच होता है। अगर पावर कट भी हो जाए तब भी बैटरी उस ज़रूरत के पावर को सप्लाई करता है तब तक कि आपका मेन पावर रीस्टोर ना हो जाए या उस बैटरी का पूरा चार्ज इस्तेमाल ना हो जाए। यदि आप UPS के विषय में और भी जानना चाहते हैं तब आपको ये वीडियो UPS क्या होता है पूरी तरह से आगे देखना चाहिए, क्योंकि मैंने UPS के साथ-साथ और भी अन्य संबंधित जानकारी प्रदान करने की कोशिश करी है। उम्मीद है आपको मेरी ये कोशिश पसंद आए। तो फिर बिना देरी किए चलिए शुरू करते हैं और UPS क्या काम करता है और इसके कितने प्रकार है के विषय में पूरी जानकारी प्राप्त करते हैं। UPS एक ऐसा विद्युत उपकरण है जो इनपुट पावर स्रोत या मुख्य शक्ति विफल होने पर लोड को आपातकालीन शक्ति प्रदान करता है। UPS हमेशा लोड को निरंतर पावर सप्लाई करती रहती है, चाहे मेन सप्लाई ऑफ हो या ऑन। UPS का मेन एप्लीकेशन है कि वो मेन पावर सप्लाई के एब्सेंस में हमें पावर सप्लाई करता है, जिससे हमारे डिवाइस को कोई भी इशू ना हो। UPS की सोर्स ऑफ एनर्जी होती है बैटरी। किसी भी UPS की बैकअप टाइम, जिसका मतलब है कि कितने समय तक UPS लोड को मेन पावर सप्लाई के एब्सेंस में पावर प्रदान कर सकता है, उसमें इस्तेमाल हुए बैटरी की टाइप और क्वांटिटी पर निर्भर करती है।
UPS का फुल फॉर्म होता है unintrupted power supply. इसका ये मतलब है कि हम UPS का इस्तेमाल एक अल्टरनेटिव पावर सोर्स के हिसाब से कर सकते हैं, जो कि निरंतर हमें interruption free power supply load को प्रदान कर सकती है। UPS की क्या ज़रूरत है? जैसे जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स और कंप्यूटर बेस्ड डिवाइसेस में डेवलपमेंट हुई है, वैसे वैसे सेंसिटिव इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट जैसे personal computers, super computers, data processor, digital controllers इत्यादि के इस्तेमाल में भी बढ़ोतरी हुई है। ऐसे डिवाइसेस को इंटरप्शन फ्री पावर सप्लाई की ज़रूरत होती है, क्योंकि ये डिवाइसेस डाटा को हैंडल करने के लिए मेमोरीज और प्रोसेसर्स का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि ये डिवाइसेस बहुत ही सेंसिटिव होते हैं करप्टेड पावर सप्लाई को लेकर। उदाहरण के लिए अगर आप किसी पर्सनल कंप्यूटर को डायरेक्टली टर्न ऑफ कर देते हैं उसके पावर प्लग को निकालकर बिना उसे शट डाउन किए, तब ऐसा करने से आप डाटा लॉस कर सकते हैं और कभी-कभी तो आपके कंप्यूटर का ऑपरेटिंग सिस्टम भी करप्ट हो सकता है। इन्हीं समस्याओं को हल करने के लिए डोमेस्टिक तौर पे और इंडस्ट्रियल तौर पे भी डिवाइस और डाटा सेफ्टी के लिए UPS का इस्तेमाल किया जाता है। UPS के कुछ महत्वपूर्ण पार्ट्स। यदि हम UPS के महत्वपूर्ण पार्ट्स की बात करूं तब इसमें मुख्य रूप से निम्नलिखित पार्ट्स होते हैं, जिनके विषय में हम आगे चलकर डिटेल्स में जानेंगे। रेक्टिफायर, स्टैटिक बाईपास और स्विच और कनेक्टर, बैटरी, इन्वर्टर एक्सेट्रा। रेक्टिफायर, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि रेक्टिफायर का मुख्य फंक्शन एसी को डीसी में कन्वर्ट करना है। इसे बैटरी चार्ज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और यह इन्वर्टर सर्किट में फीड होता है। इसका आउटपुट लोड की आवश्यकता पर निर्भर करता है। इस रेक्टिफायर का मुख्य दो फंक्शंस है। पहला ये कि इसका इस्तेमाल बैटरी को चार्ज करने के लिए होता है, जिससे कि बैटरी हमेशा प्रॉपर फ्लोट वोल्टेज में रहे। जहां कुछ मैन्युफैक्चरर्स बैटरी को जस्ट ट्रिकल चार्ज करते हैं उन्हें प्रॉपर फ्लोट वोल्टेज में रखने के लिए, वहीं कुछ मैन्युफैक्चरर्स और ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड मेथड थ्री स्टेप का इस्तेमाल करते हैं, जिससे पहले फास्ट चार्ज होता है 90% तक, उसके पश्चात स्लो चार्ज होता है 100% तक और फाइनली एक टर्न ऑफ चार्जर एक बार ये बैटरी फुली चार्ज हो जाए तब। वहीं इसका जो दूसरा काम है वो ये है कि रेक्टिफायर का इस्तेमाल इनकमिंग पावर को एसी से डीसी में कन्वर्ट करने के लिए किया जाता है। स्टैटिक बाईपास, प्रायः सभी ऑनलाइन UPS में एक इंटरनल स्टैटिक बाईपास सर्किट मौजूद रहता है, जो कि एक फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस के तरह काम करता है। जब भी आप कभी UPS सिस्टम के भीतर फेल्योर एक्सपीरियंस करें, तब जब भी कभी सिस्टम फेल्योर होता है तब ये स्टैटिक बाईपास ऑटोमेटिकली सर्किट को बंद कर देता है और आ रहे इनकमिंग पावर को रेक्टिफायर, बैटरी और इन्वर्टर की ओर डाइवर्ट करता है, जिससे कि ये लोड को यूटिलिटी ग्रेड पावर अनकंसीडेंस डायरेक्ट कर सके। माना कि ये कंडीशनड पावर नहीं है, लेकिन फिर भी ये आपके सिस्टम को ठीक तरीके से फंक्शनिंग करने में सहायक होता है। यदि कभी UPS की इंटरनल कंपोनेंट्स फेल हो जाते हैं तब बैटरी, किसी भी UPS सिस्टम का हार्ट होता है ये बैटरी। ये बैटरीज का इस्तेमाल मुख्य रूप से एनर्जी स्टोर करने के लिए किया जाता है। यदि कभी भविष्य में मुख्य पावर फेल हो जाता है तब इन बैटरीज का उपयोग किया जाता है। ये बैटरीज में मुख्य रूप से लीड और एसिड का इस्तेमाल होता है और ये एसिड्स में हमेशा रिएक्शंस चलते रहते हैं। इन बैटरीज की भी आयु होती है और कुछ वर्षों के बाद इन्हें भी बदलना पड़ता है। बैटरीज का एज फोर ईयर से सिक्स ईयर तक का होता है। इन बैटरीज का खास ख्याल रखना पड़ता है और इसमें समय-समय पर डिस्टिल्ड वाटर भरना होता है, जिससे इसमें चल रहे रिएक्शंस को होने में मदद मिलती है। इन्वर्टर, ये इन्वर्टर UPS सिस्टम का फाइनल और मेन हिस्सा होता है। यह रेक्टिफायर के प्रोसेस के ठीक उल्टा कार्य करता है, मतलब कि ये लोड के उपयोग के लिए आने वाले डीसी सप्लाई को एसी में कन्वर्ट करता है। ये डीसी बस से डीसी को एक्सेप्ट करता है और उसे आगे रेक्टिफायर और बैटरी को सप्लाई करता है। यदि कभी पावर फेल्योर होता है तब रेक्टिफायर और करंट प्रदान नहीं कर सकता है डीसी बस को, जिससे केवल पूरे सिस्टम को पावर केवल बैटरी ही प्रदान करता है। ये बैटरी डीसी बस को तब तक पावर प्रदान करते रहते हैं जब तक कि वो डिप्लीट ना हो जाए। एक बार बैटरीज डिप्लीट हो जाए तब सिस्टम जियोपार्डी के स्थिति में पहुंच जाता है और एक्सटर्नल पावर सोर्स की तलाश में रहता है, जहां पर बाहर से पावर जनरेटर की मदद से प्रदान किया जाता है। वीडियो लंबा होने के कारण हमने UPS की टाइप्स को दूसरे वीडियो में समझाया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय।